गो एकmäßig कर दोंसतो नाम का भीलसिंगा सवागत आपका स्थ याउकिन प्लाटपरंफॉं बेडिया वो इंडियन गयुरंनेट हह भूपर्फॉटज पे इंडियन गर्मेंट के ऐसेट्स के पीछे जा रहे है। वो इंडियन गर्मेंट के इंटरनाशनल एसेट्स को foreign assets को liquidate करने की कोशिश कर रही है तो जैसे है कि आपने देखा कि British company जो है क्यों इंडिया उसने secure कर लिया एक French court से order जिसमें लगबग 20 Indian government की properties जो abroad हैं उसको seize करने की, freeze करने की बात की जा रही है इसकी total value लगबग 20 million euros की है यह पहला ऐसा order है जो इंडिया के against लाया गया है इसमें 1.2 billion dollar का arbitration award इंडिया के against दिया गया है के-अन इंडिया का तो के-अन इंडिया जो है यहां पे वो जीच चुकी है यह एक important arbitration हो चुका है, यहां पे बहुत जादे इंडियन government को losses होने वाले हैं और इसी के चलते, अब हम देखेंगे कि कैसे government of India इससे बचेगी कहा जा रहा है कि retrospective text dispute था जो government of India के एक law की वज़े से arise हुआ finance ministry ने तो कहा है अभी तक उनको ऐसा को communication नहीं मिला है French court से वो facts को ascertain करने की कोशिश कर रहे हैं तो जानेंगी इस video में कि के और इंडिया कैसे एक French court से ये order ला सकती है Indian properties को कैसे Paris में freeze कर सकती है कैसे वो assets को liquidate करेगी कैसे तरह पहले भी कभी Indian government के साथ हुआ है और Indian government इससे कैसे बचेगी क्या क्या options है Indian government के पास आप study IQ पर विबिन माधिमर से जूड़ सकते हैं मेरे जितने भी वीडियोज आते हैं इस सबके PDF में टेलगाम चैनल add the rate couple life से राउनलोड कर सकते हैं आप मुझे add the rate couple से का Twitter handle पे भी follow कर सकते हैं तो एक बार जल्दी से timeline देख लेते हैं 2004-2007 में के और इंडिया ने राजिस्थान में कुछ oil fields को discover किया, listing करी BSE पे उसके बाद 2011 में विदानता ने acquisition कर लिया, लगबग 58% जो share है वो खरीद ले कियान energy के, अब यहाँ पे 2012 में आपको याद होगा Vodafone text dispute हुआ था जिसमें Supreme Court ने Vodafone के favor में ruling की थी, यह text dispute retrospective laws को ले के था government कुछ laws ले के आई थी retrospective manner में जिसमें कहा था कि कोई भी, कोई भी अगर यहाँ पे international company कोई भी company इंडिया में आती है और इंडिया में वो कोई business करती है और अपने जो shares हैं वो इंडिया में liquidate कर देती है, तो जब भी वो बेच के जाएगी तो उसे कुछ taxes देने पड़ेंगे, उसको कुछ capital gains tax देने पड़ेंगे, तो इसी के चलते Vodafone के साथ भी tax dispute हुआ था, तो वो tax dispute तो Supreme Court में Vodafone जीत गया था, लेकिन उसको nullify करने के लिए government retrospective amendment ले आई थी tax laws में, और कहा था कि यह taxation treaty जो है, यह काफी पीछे से, जो है, वो applicable होगी अब यहाँ पे, same क्याँ इंडिया के साथ हुआ कि tax department ने एक probe को देखना शुरू कर दिया, उन्होंने का है, जो 2006 में asset transfer हुआ था, उस asset transfer में, यह company के कुछ 6000 करोड की tax liability बनती है, 2015 में क्याँ इंडिया जो है, वो international arbitration में ले गई थी case 18 में, arbitration जो है, वो उस company के favor में आया, और March 2021 में, जो company है, वो कोशिश कर रहे है कि अपना arbitration award का जो पैसा है, वो भारत सरकार से ले तो जैसा कि हम देख पारे हैं कि arbitration जो है, वो इंडिया और के बीच में challenge हुआ है, ये आया है retrospective taxation policy को लेके 2012 में, एक law लाया गया, जिसमें ये कहा गया कि कोई भी company, अगर कोई भी non-Indian company, इंडिया में अपने shares transfer करती है, और जब वो उन shares को बेच के जाती है, तो 1962 उसे लेके अब तक ऐसा जितनी बार हुआ है, उसको tax, उसको कुछ tax भारत सरकार को देना पड़ेगा, तो ये भी एक बड़ी problem है कि retrospective लगा दिया गया, आप सोचिए, 2012 में ये taxation dispute arise हुआ, और इसे 1962 से लगा दिया गया, तो ये retrospective nature है, और इस तरह कि tax laws में लग सकता है, अब यहाँ पे KN India ने exactly किया क्या था, KN India ने एक consolidation bid करी, अपने Indian assets को एक company के अंडर रखे, अब बाद में जब वो assets जो हैं, विदानता ने खरीदे, विदानता ने KN India के shares खरीद लिए, तो यहाँ पे लगभग 9% जो shares हैं, वो KN India को विदानता को transfer करने थे, अब यह Indian government ने allow नहीं किया, क्योंकि Indian government ने कहा कि आप India से, जब अपने assets हैं, या फिर अपने जो shares हैं बेच के जा रहे हो, उसके बदले में आपको भारत सरकार को 6000 करोड का tax gain देना पड़ेगा जबकि KN India ने कहा कि 2006 में जब हमने transaction किया था, तब तो आपने बात raise नहीं की थी, आप ये बात हमें 2013 में आके, 11-12 में आके बता रहे हो, तो ये एक बड़ा यहां पे factor भी बना है कि KN India की तरफ से, कि उन्हों ने कहा, जब हमने 2006 में transaction किया था, तब Indian government ने ही इसे clear कर दिया था, और तब हम पे कोई tax liability नहीं डाली थी, इसी तरह का case Vodafone के साथ भी हुआ जब Vodafone Supreme Court में case जीद गया, तो उसके बाद government को retrospective taxation amendment लाना पड़ा Indian assets के transfer के case में तो similarly, इसी retrospective taxation से, जो UK की जो company है उससे भरत सरकार ने 6000 क्रोड का tax मांगा, लेकिन अब वो company ये कह रही है कि आपने एक तो UK इंडिया bilateral investment treaty को भी infringe किया है, breach किया है साथ ही साथ आपने हमारे साथ fair और equitable manner में हमारे साथ treatment नहीं किया है, मतलब हम foreign company है, हम कुछ investment ले किया है UK से, आपकी bilateral investment treaty है, आप हमें इस तरह से taxation में नहीं ला सकते हम से tax नहीं ले सकते, इसी को लेकर last year एक three member international arbitration बैठा, tribunal बैठा, उसने जो है government of India के against यहाँ पे judgment दियो, और कहा government of India ने breach किया है, जो guarantee उसने bilateral treaty में दी थी, मतलब government of India ने UK के साथ equity sign की, उसमें गा कि आपकी country से जो भी companies हमारे invest करना चाती है, हम उनको fair treatment देंगे, हम उनको benefits देंगे, और ऐसे में केन India आ गई, अब उसने केन की company इंडिया आ गई, उसने आप investment किया, अब जब वो वापिस जा रही है, तो सरकार उस पर tax लगा रही है, उसके profits पे, तो इसकी बात यहाँ पे हो जाती है कि equitable treatment की जो guarantee Indian government ने दी थी, ऐसा कहा जा रहा है कि Indian government ने उसको breach किया, और इसी breach के चलते हैं Indian government के against ही ये award आया, जिसमें Indian government को 1.2 billion dollars का compensation देने की बात की गई, अब इस award को Indian government ने accept नहीं के, Indian government बोली कि हम इसको अपने according deal करेंगे, हम ये award नहीं मानते, इसलिए आप can India कह रही है, या can energy जो है, वो ये कह रही है, कि हमारा ये जो 1.2 billion का आप पे compensation बनता है, या तो ये दे दो नहीं तो हम आपके assets जो है international market में, international countries में, उसको बेचना, बिकवाना शुरू कर देंगे और वहाँ से पैसे ले लेंगे, अब ये हुआ कि arbitration का जो award है, वो हेग में deliver किया गया था, India ने इसके against नीदरलेंड में appeal, file कर दी है, लेकिन तब तक, आप देखेंगे, तब तक Indian government के against कुछ compensation के जो, जो awards है वो standing है, Indian government को compensation यहाँ पे देना पड़ेगा, इसी तरह से एक और पुराना मामला, 5.47 million dollar का, अभी भी Vodafone के against Indian government का खड़ा हुए, वो Indian government से Vodafone मांग रही है, और Indian government उसको अभी भी नहीं दे रही है, लेकिन Ken India ने एक move आगे बढ़ा दी Ken Energy जो है, अब वो एक move आगे चली गई उसने Indian government के assets को attach कराना शुरू कर दिया, वो है कहा रही है कि अगर Indian government हमें पैसे नहीं देती तो देश भर में, दुनिया भर में Indian government के जो भी जितने भी properties हैं, जितने भी bank में पैसा रखा है, हम वो सब freeze कराना शुरू कर देंगे, क्योंकि हमें अपना पैसा, हमें अपना compensation का amount चाहिए, तो Ken India ने ये जो arbitration है, इसको register करा दिया है, several nations में US, UK, Singapore, France, Netherlands usually कहा जा रहा है कि यहां जो government of India की prime, premium properties है या public sector banks का जो पैसा इन accounts में रखा हुआ है, यहां के bankों में, वो freeze किया जा सकता है ये award जो है, वो enforceable है Indian owned asset के against अब देखो कैसे किया जा सकता है, क्या possible है, बिलकुल 1958 में एक New York convention sign किया गया था, उसमें recognition and enforcement of foreign arbitral awards था मतलब अगर एक एक country के against कोई awards जीच जाती है, कोई tribunal में case जीच जाती है, तो वो उसको enforce कर सकती है, उसके assets बेच के, तो यहां पर recognition and enforcement 1958 law के चलते, क्योंकि उसकी 160 countries जो है उसकी signatory भी है, ratify भी क्या हुआ है, तो यहां पर India के जितने भी बाहर की properties है वो extract की जा सकती है, साथ ही साथ, जितने भी public sector undertakings है उनका जो foreign banks में पैसा रखा है, वो भी freeze किया जा सकता है, या फिर Indian government या Indian banks की जो बाहर properties हैं, उनको भी लिया जा सकता है, तो यह क्योंकि इस तरह से अब देख रहे हैं, इतनी सारी countries में इसको register करा दिया गया है, और यहाँ पर identify किया जा रहे हैं कि लगभग 70 billion dollar के assets जो है Indian government के बाहर हैं, अब इसमें New York में इसको sue किया गया Indian government को, New York में जो Indian government की properties हैं, उसको जहाँ पर Air India का office है, जहाँ से वो United States से operate करती है, उसको भी claim किया जा रहा है, कि इसको भी liquidate करके हमें दे दो, जिससे कि हम अपना compensation का पैसा ले पाएं अब यह जो पूरा को पूरा सेनारियो है इसको लेके अभी government of India देख रही है कि क्या किया जा सकता है अच्छा, यहाँ पर एक और बड़ी विच्वतर बात है कि claim किया गया एक residential real estate भी, जो कहा जाता है कि Indian mission के अंडर आता है, Indian embassy के अंडर आता है तो क्या इस तरह से जो properties Indian embassy की हैं दुनिया भर में, उनको भी इस claim के अंडर लिया जा सकता है तो यहाँ पर एक बात clear हो जाएगी कि Indian government के जो otherwise properties है या PSU's की properties हैं banks की properties हैं, उनको तो liquidate किया जा सकता है लेकिन जब बात आती है embassies और consulates की तो उसको नहीं किया जा सकता है क्योंकि वो invariable होती है वो 1961 Vienna convention के according काम करती है, तो भारत सरगार की जो embassies हैं, जो की current energy मांग रही है France की, वो नहीं मिलेगी क्योंकि वो law के against है हाँ, बाकी जितनी एर, अगर एर India की कोई property है, State Bank of India की कोई property है, भारत सरगार की अपनी कोई अलग से property है, कोई वहाँ पे उन्होंने कोई residential property create की हुए जिसमें in general, वो वहाँ पे कोई consulate के members ना रहके in general government officers जाके रहते हैं तो वो सारी चीज़े seize की जा सकती है और वहाँ से ली जा सकती है idea यह है कि जो soft power के जितने भी symbol है, चाहिको university इंडियन government ने establish की हुई है, वो सारी ली जा सकती है, इनको easy target बनाया गया, तो यहाँ पे एक बात clear होगए कि embassy, जो French embassy की जगा Indian embassy in France की जो जगा यहां मांगी जा रही है, वो नहीं मिलेगी, अच्छा इस तरह का क्या पहले भी कभी हुआ है, कि यह पहली बार किसी government के against इस तरह का award आ रहा है, ऐसा पहले भी होता है हमने देखा Argentina के against ऐसा हुआ घाना में, घाना में उनकी जितनी भी properties, जो ship बगेरा थे, वो सब seize कर लिए गए थे, साथी साथ इसी तरह से और भी जगे होता है, तो Argentina के साथ यह हुआ है, घाना में इसके अलावा आप देखेंगे, Conco Phillips ने Venezuela के साथ ऐसा किया है कि जब Venezuela ने Conco Phillips कंपनी के पैसे नहीं दे पाई थी, तो उसके assets, Venezuela के, assets जो हैं, वो seize कर लिए गए थे, इसे तरह से British Virgin Islands में Pakistan की कंपनी के अगेंस्ट भी हो चुका है US में, Manhattan में जितने भी, उस पाकिस्तान Airlines के, International Airways के जो properties थी, वो सारी seize कर लिए थी, एक private company ने तो idea बस यही है कि जब भी इस तरह के clashes होते हैं तो state sovereignty जो है अब Indian government गएगी कि हम sovereign है हमसे इस तरह के claims नहीं मांगे जा सकते हैं लेकिन International Arbitration में एक rule होता है कि अगर कोई भी country उस International Arbitration का part बन चुकी है तो उसको अपनी sovereignty forgo करनी पड़ती है क्योंकि जो भी International Arbitration का award आता है मतलब जो judgment आती है उसको accept करना पड़ता है तो इस तरह कि Indian government के और भी crisis की situation चल रहे है देवास multimedia में भी 1.3 billion के award इंडिया को अभी देना है क्यान energy तो हम देखी रहे हैं इंडियान energy में issue आई रहा है साथी साथ Voda phone में भी tax dispute अभी तक resolve नहीं हुआ है अब ऐसे में Indian government क्या करीगे अब यह तो हमने देखा क्या हुआ कि एक तरफ जो British firm है energy firm है वो कह रहे है कि हमारे 1.3 billion dollars का जो भी हिसाब बनाया वो हमें दे दो आप नहीं दोगे तो हम आपकी properties बेच देंगे जितनी भी इंडिया के बाहर है अब इसके चलते इंडियन government के पास क्या-क्या options है देखो सबसे पहली बात है इंडियन government जो है वो यहाँ पे इस tax dispute को उठा सकती है पहली बात यह है कि यहाँ पे क्योंकि फ्रेंच court की बात आई है तो इस तरह कि legal disputes जो है वो पहले भी आते रहे हैं जैसे मैंने आपको उता है पाकिस्तान अफगानिस्तान के अगेंस्ट आते रहे हैं तो अब इंडिया को क्या करना होगा कि यह जो appeal company ने किया यह malified intention के साथ किया मतलब यहाँ पे clear intention नहीं है हमारा पहले ही deal हो गया था इस company के साथ कि आपको इतने thousand crore का tax देना पड़ेगा कि इस company ने दिया नहीं सुना नहीं तो इस तरह का इंडिया को प्रूफ करना होगा कि यह जो appeal है यह गलत है दूसरी बात है या फिर out of court settlement करना पड़ेगा कि ठीक है हम आपका tax जो है forgo कर देते हैं आपके जो भी assets के transfer हम अलाओ कर देंगे आप अपने share बेच के चले जाओ यहां से हम आपसे कोई पैसा taxation के form में नहीं लेंगे और बदले में company कह दे कि हम भी आपसे कोई compensation नहीं मागेंगे तो एक out of court settlement की भी बात यहां पर Indian government कर सकती है in fact Indian government को पता है कि क्या इसके repercussions होने वाले है इसलिए Indian government ने भी हाल ही में अपने bank से कहा है कि जो भी पैसा आपके foreign accounts में रखा उसे सकता उनको भी frozen किया जा सकता है तो यहां पर Indian government थोड़ी सतर को गई है उसने का SBI से कि अगर France की किसी bank में आपका account तो वहां से पैसा निकाल लो New York में किसी bank में account तो वहां से पैसा अपना निकालना शुरू कर दो अब यहां पर इस तरह के से क्या India भी करता आया है बिल्कुल इंडिया भी करता आया है इंडिया ने भी इस तरह बहुत properties का seizure किया है पहले भी काफी cases आया है कि इंडिया की जो private companies हैं वो international वो बागी country से अगेंस इस तरह cases ला चुकिया और जीती भी हैं जैसे एक Indian private company है उसने एक arbitral award को enforce कराने के लिए Delhi High Court से orders लिया थी कि अफगानिस्तान embassy से पैसा उसको मिला मतलब अफगानिस्तान embassy उसको पैसा नहीं दे रही थी कुछ उसका victory का कुछ amount था कुछ उसका final arbitration का amount था उसने इंडिया एक इंडिया के जो है state versus private organizations का ये चलता रहता है क्योंकि तो international trade होता है जब international trade होता है तो internationally disputes भी arise होते हैं जब disputes arise होते हैं तो इस तरह के recovery mechanism बहुत बार अपनाए जाते हैं कोई नई बात नहीं है तो इंडिया की भी forms इस तरह से बाहर companies पे case बाहर की governments पे case डालती आई है जो एक बाहर की company ने अब Indian government पे case डाल दिया है अब इसमें देखो क्या India को ये judgment है माननी पड़ेगी India ये भी कह सकता है कि हम इस arbitration का part नहीं है हम एक sovereign country है हम इस judgment को नहीं मानेंगे तो उसके लिए हमारी ही एक judge की ruling है उसमें ये का है कि जब एक commercial transaction होता है जब हमने allow किया foreign direct investment तो हमने commercial transaction allow किया तो हमने इस बात का भी ध्यान रखा कि अगर further कोई dispute होगा तो उस dispute के लिए हम international arbitration के लिए तैयार है अगर वो country जब वो company जब इंडिया में पैसा लाई थी FDI लेके आई थी तो इंडियन government उसको ज़रूर assurance दिया होगा कि कोई भी text dispute आपके हमारे बीच में होगा कोई भी working dispute होगा तो हम international arbitration के लिए तैयार हैं और उसी international arbitration के चलते वो company जो है इंडिया को French court में ले गई है तो यह बड़ी बात हो जाती है कि किस तरह से इस तरह के जो disputes है वो उठते रहते हैं इस तरह के arbitration agreements जो है और ऐसे में governments को अपनी sovereign immunity को हटाना पड़ता है मतलब sovereign immunity का मतलब होगा कि उनको challenge किया जा सकता है मतलब एक private company एक सरकार को एक देश की सरकार को challenge कर सकती है international courts में और यही यहाँ पे can energy ने किया है इंडिया के साथ अब देखते हैं कि इंडिया इसको किस तरह से लेती है काइदा यही कहता है कि बहुत time consuming हो गया है अल्रड़ी इतना delay हो गया है तो यहाँ पे out of court settlement को ही करना पड़ेगा expensive litigation में इंडिया अल्रड़ी बहुत पड़ चुका है पहले भी इंडिया के और disputes चल रहे है what of उन वहला भी dispute अभी तक finalize नहीं हुआ है तो इंडियन गर्मेंट के पास जो option है वो out of court settlement के हैं क्योंकि अगर इस तरह की इंडियन गर्मेंट की properties बाहर सीज होने लगी तो वो एक international अच्छी image भी उससे नहीं जाती कि अच्छा message बाहर नहीं जाता है तो इस तरह के topics हम लाते रहेंगे UPCIS Pre-Combains के हमारे smart courses available है flat 50% discount के साथ studyiq.com में हमारी apps से download कर सकते हो है आशे करतों topic आपको समझ में आओगा मिलेंगे अगली ऐसी किसी news में तब तक लिए goodbye, take care and God bless you all